तो डेविड तुम टेंशन ना लो, ये जो गाइडलाइंस आई है इसके अगेंस्ट हम खड़े हैं और तुम्हें न्यूट्रल कराने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हारी नसबंदी नहीं होगी। ऐसे बीइंग पेट पेरेंट्स मैं तुम्हारी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ और कोई भी गाइडलाइंस अगर तुम्हारे ख़िलाफ़ है तो मैं उसके अगेंस्ट खड़ा हूँ और बहुत सारे पेट पेरेंट्स खड़े हैं, तो तुम टेंशन ना लो, ठीक है, हम हैं तुम्हारे साथ, ओके। तो ऐसा हम नहीं होने देंगे, बैन नहीं होने देंगे, हैं? तुम्हारे भी नए दोस्त बनने देंगे और तुम्हारे भी नए दोस्त आएंगे, समझे, तुम्हारे भी नए दोस्त आएंगे। Hey good morning guys, welcome back to my blog. मैं दिव्यांशु और ये हमारा और आप दोनों का रॉट। तो today we are going to discuss a serious topic which are going in in India, dog breed ban. तो इस चीज़ के अगेंस्ट मैं खड़ा रहा हूँ और मैं इसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन चालू कर चुका हूँ। बस आपकी ज़रूरत है सपोर्ट्स की, ताकि मैं इस अगेंस्ट को और अलग लेवल पे लेके जा सकूं। तो Dog Breed ban ये जो लगा है, मैं आपको पहले इसका मतलब बता देता हूँ। इसका मतलब ये है कि जितने भी डॉग है, जैसे Rottweiler, pitbull, terrier, American bulldog, अब आप उन्हें एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, सेल नहीं कर सकते, उन्हें आपको न्यूट्रल कराना पड़ेगा, इस, जिसका मतलब नसबंदी कराना पड़ेगा। अब आने वाली जनरेशन उनकी नहीं होगी। सो गाइस, जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस आई है उनके हिसाब से Rottweiler, pitbull, American bully, terrier, ये सारे डॉग जो है डेंजरस है सोसाइटी के लिए, बच्चों के लिए। जो मेन रीज़न लाया गया है कि क्यों इन डॉग को बैन किया गया है वो है कि डॉग अटैक। तो इसके बारे में ना मैं बहुत ही <laughs> ट्रू और फैक्ट बात बताता हूँ। अगर आप न्यूज़ आर्टिकल्स देखोगे तो उसमें आपको लेब्रा के भी अटैक्स मिल जाएंगे, जर्मन्स के भी अटैक मिल जाएंगे, और रियलिटी बोलूँ तो स्ट्रीट डॉग के भी अटैक मिल जाएंगे बहुत सारे, जो कि बच्चों पर अटैक किए, इवन तक उसे खा भी गए हैं। तो आप ये कैसे कह सकते हैं विदाउट सर्वे कि ये ही डॉग ही डेंजरस है? अब इस बात पे कुछ लोग बोलेंगे कि स्ट्रीट डॉग को ये बोल रहा है, स्ट्रीट डॉग को बोल रहा है। ब्रो मैं फैक्ट बोल रहा हूँ, ठीक है। तो और इस बात पे मुझे आपको कोई एक्सप्लेनेशन नहीं देना है। Without doing proper data analysis और सर्वे आप कैसे बोल सकते हैं कि ये breed dog डेंजरस है? अभी ये देख रहे हो, मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये शांति से घूम रहा है, फ्रेश हो रहा है और बोर भी हो जा रहा है क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, उसे घर जाना है। तो अभी जो कुछ लोग बोलेंगे कि स्ट्रीट डॉग बहुत वो होते हैं, ब्रो ज़्यादातर अटैक स्ट्रीट डॉग करते हैं, ठीक है। उनकी भी प्रॉब्लम है, लोग उन्हें मार देते हैं, जो खाना खिलाने जाते हैं उन्हें खाना खिलाने नहीं देते, तो वो फ्रस्ट्रेशन एक उनका ट्रॉमा रहता है। तो अब क्या करें इसके बारे में, बैन तो लग गया है, तो ऐसा हम नहीं होने देंगे। डेविड आ जाओ, ये देखो बुलाने पाएगा, जैसे ही मैं जाऊंगा ना ये देखो तुरंत आ जाएगा। डेविड मैं जा रहा हूँ, मैं गया, ये देखो ये मुझे दस कदम तक जाने नहीं दे, देता आगे, और ये डॉग डेंजरस है। तो मैं आपको बताता हूँ कि क्या होता है। कोई भी डॉग डेंजरस नहीं होता है, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ओनर की होती है कि ओनर उसे कैसे गाइड कर रहा है, क्योंकि सारे डॉग को राइट्स है जीने का, अपनी फैमिली बढ़ाने का, प्यार करने का और सोसाइटी में रहने का। डेविड आ जाओ, कम, ये देखो ये डेंजरस है, कैसे बैठ जाओ, रुको, वेट, आ जाओ आ जाओ। तो गाइस किसी भी गाइडलाइंस को पास करने के लिए एक प्रॉपर डेटा एनालिसिस किया जाता है, उसका सर्वे किया जाता है। आप सर्वे नहीं करो और अचानक से उठ के आओ और बैन लगा दो। तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिसमें डॉग को मारा गया है, इवन तक रेप किया गया है, तो उनके बारे में आपका कोई गाइडलाइंस रूल नहीं आया और बैन लगा दिए, एक दिन नहीं लगा आपको बैन लगाने में। तो गाइस ऐसे बहुत सारे न्यूज़ आ जाएंगे जिसमें डॉग को मारा गया है, जलाया गया है, इवन तक रेप किया गया है और बहुत सारी चीज़ें की गई हैं ह्यूमंस के द्वारा डॉग पे। तब उनके लिए आपके पास कभी भी कोई भी टाइम नहीं था गाइडलाइंस लाने के लिए, नया रूल्स लाने के लिए, और आप ऐसे उठते हो और सुबह सुबह breed dog पे बैन लगा देते हो। तो ये चीज़ एकदम ही गलत है। पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आपका डॉग गार्ड या आपका डॉग कैसा निकलता है। और अच्छी बात बताऊं तो पेरेंट्स की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है डॉग की केयर करना और डॉग को बचाना, और अगर कोई रूल्स और रेगुलेशन आता है तो उसके अगेंस्ट खड़ा होना। तो हमें आपका सपोर्ट चाहिए इस चीज़ को बढ़ावा न देने के लिए और इस चीज़ को जल्दी से जल्दी हटाने के लिए। अब आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको डरना नहीं है, कोई भी गवर्नमेंट एंटिटी आपके डॉग को नहीं ले जाएगी। अगर आपके डॉग का लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो सबसे पहले आप उसे करा लो। यूट्यूब पे बहुत सारी डिटेल्स मिल जाएंगी कि आप अपने डॉग को लाइसेंस कैसे कराएं, रजिस्टर कैसे कराएं। आप अपने साइड से सेफ हो पहले, और रेबीज़ का इंजेक्शन नहीं लगा है तो उसे लगवा लो। और सबसे बात, जब रेबीज़ का इंजेक्शन लगता है तो एक छोटी सी सर्टिफिकेट उस पर रहती है, उसे रखे रहो, वो काम आएगी डॉग रजिस्टर या लाइसेंस लेने में। तो डरो मत, इस चीज़ के अगेंस्ट हम खड़े हैं और बहुत ही जल्द इस रूल्स के खिलाफ पिटीशन भी फाइल होगी और इसे हम ख़त्म करेंगे इंडिया में। बस आपका सपोर्ट चाहिए। तो गाइस इस रूल्स के मैं एकदम ही खिलाफ हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि कोई भी डॉग डेंजरस नहीं होता है। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ओनर की होती है कि ओनर उसे कैसे गाइड कर रहा है। क्यों डेविड, क्या हुआ? कुछ नहीं होगा, ठीक है, कुछ नहीं होगा। ये देखो, ये देखो। तो आपसे मेरी हाईली रिकमेंड्स है कि इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो और लाइक शेयर करो, और हमारा जो हैशटैग है स्टॉप डॉग ब्रीड बैन, उसे बहुत ही ज़्यादा चलाओ। अगर कोई इन्फ्लुएंसर मुझे देख रहा है तो इंस्टाग्राम पे आओ, कमेंट करो, और इस चीज़ के अगेंस्ट हम खड़े होते हैं। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना, और जैसे ही गाइडलाइंस आगे आएंगी मैं बताता जाऊंगा।